तो question ये है कि x plus one upon x का माल क्या दिया है a हमें कर निकालना है x square plus one upon x square तो इसका formula direct क्या होता है a square मतलब ये जो a है उसके square में हमें क्या करना है 2 को minus करना है लेकिन अगर question भी find out करना है कि x cube plus one upon x cube तो क्या हो जाएगा a cube में 3 के साथ a का भी multiply करके minus करना पड़ेगा मतलब a cube minus 3a ठीक है इसी तरह अगर question में ये दिया है कि x minus one upon x is equal to a तो हमें अगर निकालना हुआ कि x square plus one upon x square तो यहां पर क्या हो जाएगा ये जैसी यहां पर क्या था यहां पर क्या था a square minus two तो यहां पर क्या हो जाएगा a square plus two जस्ट वहां पर साइन का फरका जाएगा इसे तरह यहां पर पूछ दें कि x cube minus on upon x cube तो यहां पर जो यहां पर हमने पढ़ा है a cube minus 3 है तो यहां पर a cube plus 3 है मतलब यहां पर sign क्या है minus यहां भी क्या हो जाएगा plus